Hello, Jai Hind and I welcome you to my channel General Gyan. This is Hemant Puri. So see, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Constitutional Bodies क्या है, Non-Constitutional bodies क्या है, Statutory Bodies, फिर इसमें regulatory and quasi judicial bodies क्या है, फिर Non-Statutory Bodies क्या है और मेनली इनमें डिफरेंस क्या है, और कुछ कुछ एग्जाम्पल्स के साथ इनको बढ़िया से समझने की कोशिश करेंगे। तो देखो, हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि what are constitutional bodies, constitutional bodies होते क्या हैं। तो देखो, कोई भी डेमोक्रेटिक कंट्री है या भी कैसी भी कंट्री है, ठीक है, उसमें बहुत सारे फंक्शंस होते हैं जिसको गवर्नमेंट को परफॉर्म करना होता है, ठीक है, या फिर गवर्नमेंट को फुलफिल करना होता है। पर्टिकुलरली अगर डेमोक्रेसी है तो उसमें इलेक्शन करवाना है, ठीक है, बहुत सारे एग्जाम्स कंडक्ट कराना है, लोगों को लोगों के राइट्स का ध्यान रखना है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। तो इन सब फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए गवर्नमेंट या फिर कॉन्स्टिट्यूशन एक वेरियस ग्रुप ऑफ पीपल का निर्माण कर देती है, ठीक है। और इसी ग्रुप ऑफ पीपल को आप या तो इंस्टीट्यूशन कह सकते हो या फिर आप कमीशन कह सकते हो या फिर जनरली बॉडी कह लो, ठीक है। ये जो ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं ये गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंटेड होते हैं, ठीक है। अब इनका ऑब्वियसली कुछ ना कुछ क्राइटेरिया होता है, एलिजिबिलिटी होता है, ठीक है, और वो लोग एक स्पेसिफिक काम को परफॉर्म करते हैं। तो I hope कि आपको बॉडी का मतलब समझ में आया होगा, ठीक है। अब यहाँ आता है कि ठीक है, फिर Constitutional Bodies क्या है। तो देखो, ऐसे काम को परफॉर्म कराने के लिए ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन में जिसका मेंशन हो जाता है ना, उसी को कहते हैं Constitutional Bodies, ठीक है। मतलब जो भी Constitutional Bodies होती हैं, अगर पर्टिकुलरली बात किया जाए इंडिया के टर्म में, तो जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ये अपना जो पावर होता है ये कहाँ से डिराइव करती है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से डिराइव करती है। मतलब इनके बारे में डायरेक्टली मेंशन होता है कॉन्स्टिट्यूशन में और कुछ ना कुछ इनके बारे में आर्टिकल दिया होता है, ठीक है। तो ऐसे बॉडीज को हम लोग क्या कहेंगे, Constitutional Bodies कहेंगे। अब देखो, चूंकि इनका स्पेशली इनके पावर के बारे में, इनके फंक्शन के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन होता है, ठीक है, इनके बारे में डेडिकेटेड आर्टिकल होता है, तो अगर इनके पावर में, इनके फंक्शन में अगर कोई भी चेंजेज करना है ना, तो हमें क्या करना पड़ेगा, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करने पड़ेंगे, ठीक है। आर्टिकल 368 आपको याद होगा, ठीक है। तो क्या करना पड़ेगा, हमें एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना पड़ेगा अगर इनमें कोई भी चेंजेज करना है तो, ठीक है। अब कहोगे ठीक है, कुछ एग्जाम्पल्स बता दो। तो देखो, इसमें कुछ कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे फाइनेंस कमीशन है, UPSC है, union public service commission, election commission है, ठीक है, कैग है, national commission for SC and STs हैं, ठीक है। तो ये सब क्या है, ये सब Constitutional Bodies हैं और इनका मेंशन, इनके बारे में आर्टिकल ऑलरेडी कहाँ मेंशन है, कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि ठीक है, फिर Non-Constitutional body क्या होती है। तो देखो, इसमें नॉन लगा हुआ है, ठीक है, मतलब क्या कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी के अप्रॉक्स विपरीत होगा, उल्टा होगा, ठीक है, अपोजिट होगा। तो सिंपली समझो कि जो Non-Constitutional bodies होती हैं, ठीक है, इनको, इनके बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में कोई मेंशन नहीं होता है, ठीक है, और ये Constitutional Bodies की तरह अपने पावर को कॉन्स्टिट्यूशन से डिराइव नहीं करती है, ठीक है। फिर आप कहोगे ठीक है, फिर पावर इनको मिलता कहाँ से है। तो जनरली क्या होता है कि इंडियन पार्लियामेंट कोई ना कोई एक्ट पारित करती है, ठीक है, और उसी एक्ट से इनको पावर मिलता है और उसी में इनका फंक्शन वगैरह, सैलरी जो भी है, टेन्योर है, सब कुछ मेंशन होता है, ठीक है।
अब देखो इनके बारे में, इनसे रिलेटेड कोई ना कोई एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन भी पारित किया जा सकता है। जैसे समझो कि लेट से कि अभी कोई ना कोई इंपॉर्टेंट काम आ गया है, ठीक है, जैसे कंट्री में बहुत ज़्यादा करप्शन बढ़ गया है, ठीक है, और इस करप्शन को कंट्रोल करना है, तो सोचो इनको कंट्रोल कौन करेगा, पुलिस फेलियर है, ठीक है, तो क्या करेगी कि पार्लियामेंट कोई ना कोई एक्ट पारित कर देगी, ठीक है। जैसे रिसेंट में एग्जांपल आपको बताता हूँ, लोकपाल एंड लोकायुक्त का आपने नाम सुना होगा, ठीक है। लोकपाल एंड लोकायुक्त ये क्या करती है, करप्शन पे कंट्रोल करती है, ठीक है। तो इसके बारे में क्या करा, इसके देखो इसके बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी मेंशन नहीं है, लेकिन गवर्नमेंट को जरूरत पड़ा कि हाँ हमारे पास एक ऐसी बॉडी होना चाहिए जो कि ऑम्बुड्समैन का काम करे, ठीक है, या फिर लोकपाल का काम करे। तो उन्होंने क्या करा, एक एक्ट पारित करा कॉन्स्टिट्यूशन में और सॉरी पार्लियामेंट में, और क्या एक बॉडी बना दी। अब देखो इन ये जो बॉडी बनाई लोकपाल या लोकायुक्त का, इनका कहीं भी मेंशन था क्या कॉन्स्टिट्यूशन में? नहीं, इनको सिर्फ एक एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन से या फिर पार्लियामेंट्री रिजोल्यूशन से इनको पारित करा दिया गया। तो ऐसे बॉडीज को हम लोग क्या कहेंगे, Non-Constitutional bodies कहेंगे, ठीक है। अब देखो अगर Non-Constitutional bodies को फर्दर क्लासीफाई किया जाए, ठीक है, तो इसको दो पार्ट में हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं, एक सैचुरेटरी बॉडी, एक नॉन सैचुरेटरी बॉडी, ठीक है। अब ये statutory body non statutory body हम लोग किस आधार पर इसको कैटेगराइज कर रहे हैं, तो देखो ये पावर अपना डिराइव कहाँ से करता है मेनली, ठीक है, कि अपना जहाँ से भी पावर, अब मैं आगे बताऊंगा कि कहाँ से पावर डिराइव करेगा तो इसको सैचुरेटरी बोलेंगे और कहाँ से करेगा तो नॉन सैचुरेटरी कहेंगे। तो देखो जो Statutory Bodies होती है ना, इनको पावर कहाँ से मिलता है, स्टैट्यूट से मिलता है, ठीक है। स्टैट्यूट कहने का सेंस क्या है कि ऐसा एक्ट जो कि इनेक्टेड बाय लेजिस्लेचर है, ठीक है। लेजिस्लेचर कहने का सेंस क्या, पार्लियामेंट, लोकसभा, राज्यसभा एंड प्रेसिडेंट, ठीक है। तो यहाँ से अगर इनेक्ट करके कोई लॉ बन एक्ट ले आई जाती है और उस आधार पर किसी बॉडी को बनाई जाती है तो वैसे बॉडी को कहेंगे सैचुरेटरी बॉडी, ठीक है। जैसे आप एग्जाम्पल अगर देखना चाहो तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, एनआईए है, फिर नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन है, एनएचआरसी है, लोकपाल एंड लोकायुक्त है, इन सब के बारे में पार्लियामेंट में अच्छा खासा डिस्कशन चला, ठीक है, और फिर इनके बारे में एक्ट पारित करा गया, तब जाके इन बॉडीज को बनाया गया। तो सिंपली आप समझना कि Statutory Bodies वैसे बॉडीज को कहेंगे जिनको एक्ट बना के लेजिस्लेचर द्वारा एक्ट बना के बनाया जाता है, ऐसे बॉडीज को, उन्हीं को क्या कहेंगे, Statutory Bodies कहेंगे। फिर आप कहोगे ठीक है, नॉन Statutory Bodies क्या है, तो देखो नॉन Statutory Bodies वैसे ये भी एक कह सकते हो बॉडी ही है, ठीक है, इवन बॉडी ही है, लेकिन इनका जो पावर है ना ये एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से मिलता है, ठीक है। सिंपली जो कि अभी समझो, अभी एग्जीक्यूटिव का हेड कौन है, प्रेसिडेंट है, ठीक है, हेड ऑफ द एग्जीक्यूटिव कौन है, प्रेसिडेंट है, लेकिन ये डी फैक्टो है क्या, अगर डी फैक्टो हेड की बात करें तो कौन है, ये पीएम है। तो क्या करते हैं जनरली कि पीएम अपने ऑर्डर से या फिर एक कह सकते हो कि हाँ हाँ एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से कोई ना कोई बॉडी का फॉर्मेशन कर देते हैं, ठीक है, और इसी को क्या कहेंगे हम लोग, नॉन Statutory Bodies कहेंगे। ऐसे बॉडी के बारे में ना तो डिस्कशन कह सकते हो किसमें, कॉन्स्टिट्यूशन में दिया होता है और ना ही इनके बारे में लेजिस्लेचर में कोई डिस्कशन होता है। जनरली ये क्या किया जाता है, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से पारित कर दिया जाता है। जैसे कि नीति आयोग है, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल है, एनडीसी है, ये सब क्या है, नॉन Statutory Bodies हैं। अब देखो यहाँ तक आप statutory body, non statutory body समझ गए होंगे, ठीक है। अगर स्टैचुरेटरी बॉडी को फर्दर क्लासीफाई किया जाए तो इनको दो फॉर्म में क्लासीफाई किया जा सकता है, एक तो रेगुलेटरी बॉडीज और एक क्वासी जुडिशियल बॉडीज। अब देखो रेगुलेटरी बॉडीज क्या होती हैं, तो देखो बहुत ऐसे फील्ड होते हैं, एरिया होते हैं जिसको सिर्फ और सिर्फ रेगुलेट करना होता है, ठीक है, मतलब उसको चलाना होता है। और वो क्या होता है कि एग्जीक्यूटिव के सुपरवाइजरी से कह सकते हो कि आप अलग होता है। तो सिंपली आप समझ सकते हो कि एक रेगुलेटरी बॉडी क्या होती है, गवर्नमेंट एजेंसीज होती है, ठीक है, जो कि अकाउंटेबल होती है किसी ऑटोनोमस अथॉरिटी को एक्सरसाइज करने के लिए, वो ह्यूमन एक्टिविटी का कोई भी हो सकता है, ठीक है। और ये जो रेगुलेटरी बॉडी होती है ये आ, कह सकते हो एग्जीक्यूटिव ऑब्जर्वेशन से परे होती है या फिर अलग होती है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो एग्जांपल में बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी ऑफ इंडिया या फिर pension fund regulatory and development authority PFRDA, ठीक है। अभी आगे भी मैं कुछ कुछ ऐसे इंस्टीट्यूशंस को बताऊंगा। फिर आता है कि ठीक है, फिर क्वासी जुडिशियल बॉडीज क्या है। देखो क्वासी जुडिशियल बॉडी भी ना जुडिशियल बॉडी की तरह होती है, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, सिविल कोर्ट है, ठीक है। उसी तरह ये भी होती है, एक जुडिशियल बॉडी होती है। इनका भी मेनली काम होता है लॉ को इंटरप्रेट इंटरप्रेट करना, ठीक है। लेकिन जो इनका एरिया है ना वो बहुत ही लिमिटेड होता है या नैरो होता है अगर कोर्ट से कंपेयर करा जाए तो, ठीक है। जैसे कि आपने नाम सुना होगा एनजीटी का, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का, फिर नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन का, ठीक है। आप सुनते होंगे नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, ये भी बड़ा लॉ का मतलब इंटरप्रिटेशन करते रहती है, ऐसे आप नहीं कर सकते, वैसे नहीं कर सकते। या फिर एनजीटी भी, ये भी अपना लॉ, मतलब देखो एनजीटी का क्या है, इनका जो भी रोल होगा ये फॉरेस्ट से रिलेटेड है। ह्यूमन राइट्स कमीशन का क्या है, जो भी रोल होगा ये ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड है। मतलब कह सकते हो कि इनका जो एरिया है बहुत ही नैरो है, ठीक है। और उसमें भी ये क्या करते हैं, लॉ इंटरप्रेट का काम करते हैं, जो कि क्या होते हैं, क्वासी जुडिशियल बॉडीज होते हैं। जैसे कि इसमें देख सकते हो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, ये भी क्या है, एक क्वासी जुडिशियल बॉडी ही है। अब देखो अगर आप क्वेश्चन करोगे कि ठीक है तो कोई स्टैचुरेटरी बॉडी है, ये क्या दोनों तरीके का हो सकती है क्या, कि मतलब वो रेगुलेटरी बॉडी भी है और क्वासी जुडिशियल बॉडी भी है, तो हाँ बिल्कुल। जैसे कि आप एग्जांपल देख लो आरबीआई का, ठीक है। आरबीआई देखो ये मॉनेटरी से रिलेटेड अपना लॉ भी बनाता है, रूल भी इंटरप्रेट करता है, मतलब लॉ भी इंटरप्रेट करता है और रेगुलेट भी करता है, ठीक है। मतलब क्वासी जुडिशियल बॉडी भी है एंड रेगुलेटरी बॉडी भी है। जैसे सेबी देख लो, ये भी क्या है, लॉ भी इंटरप्रेट करता है और उसको रेगुलेट भी करता है। अब देखो अगर आप लिस्ट देखना चाहो कि Non-Constitutional bodies है जो कि रेगुलेटरी है नेचर में, जैसे आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, सेबी है, security securities and exchange board of India, IRDAI है, पीएफआरडीए है, फिर नाबार्ड है, आप नाबार्ड का नाम सुनने होंगे, सिडबी है, एनएचबी है, ट्राई है, tele telecom regulatory authority of India, CFBC है, सीबीएफसी है, एफएसडीसी है, फसाई है, food safety and standard authority of India, ये सब आप नाम सुने होंगे, ठीक है। बीआईएस है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स, ठीक है। फिर आप देख सकते हो बहुत सारा है, जैसे पीईपीसी है, project exports and promotion council of India, ठीक है। तो ये सब क्या है, देखो ये सब रेगुलेटरी नेचर में है, जो कि नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और रेगुलेटरी है। अब आप यहाँ देख सकते हो कि नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज जो कि क्वासी जुडिशियल इन नेचर है, ठीक है, जैसे नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन हो गया, national consumer disputes redressal commission हो गया, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया हो गया, देखो सेबी हो गया, आरबीआई हो गया, central information commission, national green tribunal, banking ombudsman हो गया, ठीक है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अपीलेट ट्रिब्यूनल हो गया। ये सब क्या है, ये सब नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज है and quasi judicial in nature है, ठीक है। तो देखो जो भी क्वासी जुडिशियल बॉडी होती है, ठीक है, इनके पास राइट होता है कि ये इन्वेस्टिगेशंस कंडक्ट कर सकते हैं अगर कोई डिस्प्यूट्स या क्लेम्स है तो, ठीक है। और इसमें क्या कर सकते हैं, अपना डिसीजन ले सकते हैं, डिसीजन दे सकते हैं, इवन की सजा भी दे सकते हैं, ठीक है, जैसे कि कोर्ट्स देती है। तो देखो इस वीडियो में आपको constitutional bodies, non constitutional bodies और ये सारी चीज़ समझ में आ गया होगा, आई होप सो कि अगर एक बार में नहीं समझ में आया है, चूंकि देखो ये पॉलिटिक्स है, थोड़ा सा कॉन्स्टिट्यूशनल टर्म्स है, ठीक है, तो आप इस वीडियो को दोबारा देख सकते हो, ज़्यादा समझ में आएगा। हम लोग अगले वीडियो में कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ को इन डिटेल देखेंगे, ठीक है, जैसे UPSC है तो इसके अब मेंबर्स देखेंगे, फंक्शंस देखेंगे, ठीक है, इसके बारे में कौन कौन सा डेडिकेटेड आर्टिकल है और इसके मेंबर्स का अपॉइंटमेंट कैसे होता है, ठीक है, सब कुछ को इन डिटेल समझेंगे और ये आपको बहुत ही एग्जाम में हेल्प कर देगा। तो मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। जय हिंद।